हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Sneha. Welcome to my channel for you and your child. एक सवाल जो मुझसे क्लास टेंथ और ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स अक्सर पूछते हैं वो ये कि अगर LOC में स्टूडेंट ने या फिर उनके माता-पिता ने साइन नहीं किया तो इससे क्या प्रॉब्लम होगी? क्या वो क्लास टेंथ या ट्वेल्थ के बोर्ड एग्जामिनेशन में बैठ नहीं पाएंगे? क्या उनका एडमिट कार्ड नहीं आएगा? कई पेरेंट्स को ये लगता है LOC में ऐसा क्या खास बात है जिसमें साइन करने के लिए पेरेंट्स को अपना काम छोड़कर, अपने ऑफिस छोड़कर स्कूल में बुलाया जा रहा है। केवल स्टूडेंट के साइन करने ही से तो काम चल जाएगा, या फिर ना भी साइन करे तो क्या फ़र्क पड़ता है, इतना क्या ज़रूरी है जिसके लिए बिना मतलब के स्कूल वाले हमें स्कूल में बुलवा रहे हैं। तो इन सवालों का जवाब देने के लिए, कंफ्यूजन को दूर करने के लिए ये मेरा ये वीडियो है, तो इसे ध्यान से अंत तक ज़रूर देखिए। सबसे पहले समझते हैं LOC होता क्या है, तभी आप समझ पाएंगे कि LOC पे सिग्नेचर करना इतना ज़रूरी क्यों है। क्लास टेंथ का Board Exam देने वाले बच्चों का रजिस्ट्रेशन क्लास नाइन्थ में हो जाता है। उसी तरह से क्लास ट्वेल्थ का बोर्ड एग्जामिनेशन देने वाले बच्चों का रजिस्ट्रेशन क्लास इलेवेंथ में हो जाता है। क्लास नाइन्थ और इलेवेंथ के रजिस्ट्रेशन के टाइम स्कूल द्वारा स्कूल बोर्ड को, चाहे कोई सा भी बोर्ड हो, CBSE, IB, ICSE, कोई सा भी बोर्ड हो, स्कूल अपने क्लास नाइन्थ और क्लास इलेवेंथ में पढ़ रहे स्टूडेंट्स की डिटेल स्कूल बोर्ड को भेजता है कि ये सारे बच्चे हमारे स्कूल में हैं और ये आने वाले साल में जिनको बोर्ड एग्जामिनेशन दिलवाया जाएगा। स्टूडेंट डिटेल में होता क्या है, बच्चों का नाम, माता-पिता का नाम, और ध्यान रहे बच्चों का फुल नेम होना चाहिए, माता-पिता का भी फुल नेम होना चाहिए। अगर आप कोई सरनेम लगाते हैं तो वो भी होना चाहिए। कोई पुकारू नाम, घरेलू नाम, ये सब आपको नहीं लिखना होता है, ना ही अपना ना ही माता-पिता का। अपना फुल नेम और उसकी स्पेलिंग, जो भी नाम है आपका, माता-पिता का, उसकी भी सही स्पेलिंग जानी चाहिए। उसके साथ साथ स्टूडेंट की डेट ऑफ बर्थ होती है, उनकी कैटेगरी होती है कि वो Sc, ST category, OBC, general किस कैटेगरी में बिलोंग करते हैं, आपके सब्जेक्ट कौन-कौन से हैं, अगर आप क्लास इलेवेंथ में हैं तो आपका स्ट्रीम कौन सा है, आपके ऑप्शनल सब्जेक्ट कौन से हैं, ये सारे डिटेल्स होती हैं। इसके अलावा स्कूल से संबंधित जानकारी होती है, जैसे स्कूल कोड और बाकी चीज़ें। तो क्लास नाइन्थ और इलेवेंथ में ही स्टूडेंट की सारी डिटेल्स स्कूल बोर्ड के पास पहुंच जाती है और अगले साल जब क्लास टेंथ और क्लास ट्वेल्थ का बोर्ड एग्जामिनेशन होने वाला होता है, इससे पहले कि स्कूल बोर्ड सारे स्टूडेंट्स के लिए एडमिट कार्ड जारी करे, CBSE अपने तरफ से वो सारे स्टूडेंट की डिटेल्स स्कूल को वापस भेजता है और ये कहता है कि आप चेक कर लें कि इसमें किसी भी तरह की कोई गलती तो नहीं है, कि किसी भी तरह की गलती, चाहे वो स्टूडेंट के माता-पिता के नाम में हो, डेट ऑफ बर्थ में हो, कैटेगरी में हो या फिर स्कूल कोड, किसी भी तरह की कोई गलती है तो उसमें सुधार किया जा सकता है। ये मौका स्कूल बोर्ड स्कूल को देता है। स्कूल को कहता है कि आप एक बार सारे लिस्ट को देख लें, कौन-कौन से बच्चे हैं, उनके सारी चीज़ें ठीक-ठाक है कि नहीं, और सही है तो आप हमें साइन करके अपने स्कूल का स्टैंप लगाकर वापस भेजें उसी के अकॉर्डिंगली हम आपको एडमिट कार्ड बना कर देंगे और आगे जाके जब बच्चा स्कूल बोर्ड का एग्ज़ाम दे चुका होगा, चाहे वो क्लास टेंथ का हो या क्लास ट्वेल्थ बोर्ड का हो, उसके बाद जब रिज़ल्ट आएगा तो उसी के बेसिस पे बच्चों की मार्कशीट बनेगी, उनके माइग्रेशन सर्टिफिकेट बनेंगे और भी जो पासिंग सर्टिफिकेट या जो भी सर्टिफिकेट्स हैं वो बनेंगे और उसमें वही सारी डिटेल्स होंगी जो आपने हमें रजिस्ट्रेशन के टाइम दी थी। और ये जो हम आपको LOC में सारी चीज़ें मेंशन करके दे रहे हैं। LOC का मतलब होता है लिस्ट ऑफ कैंडिडेट्स। अगर सही है तो आप एज इट इज़ उस पर साइन करके स्टैम्प करके हमें दे दीजिए। और अगर इसमें कोई गलती है तो स्कूल वालों को लॉगिन आईडी पासवर्ड दिया जाता है, वहाँ पर वो एंटर करके उस डिटेल में जो भी करेक्शन है वो कर सकते हैं। अगर किसी की स्पेलिंग पे चेंज है तो वो स्पेलिंग चेंज कर सकते हैं, डेट ऑफ बर्थ गलत हो गया है तो उसे चेंज कर सकते हैं। लेकिन डेट ऑफ बर्थ में एक बात ध्यान रखिए, सिर्फ गलती को सुधारा जा सकता है, बदला या घटाया बढ़ाया नहीं जा सकता। अगर कोई बाय मिस्टेक हो गया है, टाइपिंग एरर है, तो उसे चेंज किया जा सकता है। अब स्कूल क्या करते हैं, अपनी तरफ से कंफर्म तो वो कर ही लेता है। ये लिस्ट ऑफ candidate स्टूडेंट्स और पेरेंट्स को बुलाकर दिखाते हैं कि आप भी अपनी तरफ से चेक कर लो, आपका नाम, बच्चे का नाम, डेट ऑफ बर्थ, सारी डिटेल्स जो है आप भी चेक कर लो कि अगर कोई गलती हुई है तो उसे हम सुधार लें, और अगर सब ठीक है तो आप साइन करके हमें दो, इसमें जो भी डिटेल मेंशन है वो सही है, और इसके बाद ही हम ये डिटेल्स CBSE या जो भी स्कूल बोर्ड है उसको भेजेंगे। ये देखिए, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप है, क्योंकि अगर इसमें ज़रा से भी गलती हुई तो वैसे ही आपका एडमिट कार्ड बन के आएगा, वैसे ही आपकी मार्कशीट और बाकी चीज़ें सर्टिफिकेट्स बन के आएंगे। और सारी चीज़ें हो जाने के बाद अगर आप बाद में स्कूल के पास पहुंचते हैं कि अरे मैम मेरे सर्टिफिकेट में तो मेरे नाम की स्पेलिंग गलत है या फिर मेरी कैटेगरी गलत है, तो आपको बहुत भाग दौड़ करनी पड़ेगी। वो चेंज होगा या नहीं होगा या कितना टाइम उसमें लगेगा ये कहना मुश्किल है। इसलिए ये परेशानी में आप ना पड़े, इसी वजह से स्कूल बोर्ड मौका देता है स्कूल को कि आप सारी डिटेल्स चेक कर लो। साथ ही स्कूल बोर्ड स्कूल वाले को इंस्ट्रक्शन देता है कि आप सारी डिटेल्स आप स्टूडेंट और पेरेंट्स से भी क्रॉस चेक करा लो। और, और स्कूल वाले स्टूडेंट और पेरेंट्स को कॉल करके बुलाते हैं और कहते हैं कि अपनी डिटेल्स चेक करो और सही है तो साइन करो। एक बार आपने साइन कर दिया तो इसका मतलब ये है कि आपने डिटेल्स देखी, इसमें कोई गलती नहीं है और ये डिटेल अब स्कूल वाले स्वतंत्र हैं स्कूल बोर्ड को भेजने के लिए, और स्कूल बोर्ड उसी के अकॉर्डिंगली बाकी के सर्टिफिकेट्स और एडमिट कार्ड्स बनाएंगे। अब, अब मान लीजिए आपने इस चीज़ को सीरियसली नहीं लिया, आप स्कूल नहीं पहुंचे और आपने साइन भी नहीं किया, तो एक टाइम लिमिट के बाद स्कूल वाले तो सारी डिटेल्स भेज देंगे, क्योंकि अगर आप नहीं आ रहे हैं तो आपके लिए बाकी स्टूडेंट्स की डिटेल वो होल्ड करके नहीं रखेंगे। इसका भी एक लास्ट डेट होता है कि जब तक कि LOC स्कूल को स्कूल बोर्ड में सबमिट करना होता है। अगर कोई बच्चा पेरेंट्स के साथ स्कूल में नहीं आता है, अपनी डिटेल्स नहीं चेक करता है, तो अल्टीमेटली स्कूल एक बार फ़ोन करेगा, दो बार फ़ोन करेगा, फिर छोड़ देगा। वैसे ही डिटेल्स ओके करके वो स्कूल बोर्ड को भेज देगा। अगर आपका सारी डिटेल्स सही है फिर तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप बच जाएंगे। लेकिन अगर मान लीजिए गलती से भी कोई एक गलती हो और वैसे ही आपका बाकी के मार्कशीट वगैरह बन के आ गए, उस टाइम आप आओगे स्कूल के वाले के पास कि भाई इसमें तो करेक्शन की ज़रूरत है, ये तो गलत है, तो स्कूल वाले आपको ये लाइन ज़रूर कहेंगे कि भाई हमने तो आपको LOC के टाइम साइन करने के बुलाया था, तो आपने उस टाइम देखा नहीं था। अगर आप आए और ध्यान नहीं दिया और ऐसे ही साइन कर दिया ध्यानी में, तो आपसे ये सवाल ज़रूर होगा। और अगर आप आए ही नहीं तो ये आपकी गलती है। अब आपको स्कूल बोर्ड और स्कूल के कई चक्कर लगाने पड़ सकते हैं। आपका जो भी नेसेसरी करेक्शन है सुधार करवाने के लिए बहुत टाइम लगता है, बहुत सारी फॉर्मेलिटीज़ होती है, पैसा भी आपका जाएगा, टाइम भी आपका जाएगा। वो अगर वो गलती के साथ आपने मार्कशीट रख लिया तो आगे जाके आपको प्रॉब्लम होगी कॉलेज एडमिशन में, अगर आपका पासपोर्ट बनता है, फिर आगे के जो भी आप आधार कार्ड बनवा रहे हो तो हर जगह वो गलती कैरी फॉरवर्ड होगी, तो ये आप परेशानी में पड़ सकते हैं। इसलिए आप पेरेंट को और स्टूडेंट को यही सजेशन है कि जब भी LOC पे साइन करने के लिए स्टूडेंट या पेरेंट्स को बुलाया जाए तो आप अपना समय निकाल कर ज़रूर जाएं। जैसे बाकी काम इंपॉर्टेंट है, ये भी काम बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके आगे की परेशानी से बचने के लिए, और साथ ही आपके बच्चे के फ्यूचर के लिए भी ये स्टेप बहुत इंपॉर्टेंट है। ये तो अच्छी बात है कि स्कूल बोर्ड और स्कूल आपको ये मौका दे रहा है। उम्मीद करती हूँ LOC से संबंधित जो ये कन्फ्यूजन था आपका क्लियर हुआ होगा, और अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें और इसे शेयर करें ताकि बाकी स्टूडेंट्स और पेरेंट्स भी इस चीज़ को लेकर अवेयर हो सकें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि स्कूल रिलेटेड बहुत सारी यूजफुल जानकारी और एडमिशन टेस्ट के सैम्पल पेपर मेरे चैनल पर मिलेंगे। Thank you so much for watching this video.